मित्रों नमस्कार आप लोगों की सेवा में आप किसान भाईयों की देश के सुब चिंतकों की सेवा में मैं फिर से एक नई वीडिया लेकर आपके सामने हाजर हुआ हूँ खर्पतवार को कैसे नियंत्रन करें देखिए मेरे सामने युवा व्रद व्यस्क अनुभवी सज्जन खड़े हैं मित्रों जानते हैं और बताते हैं आप सभी की जिग्यासा को पूरी करते हैं मित्रों जो आप ये गोबर का धेर देख रहे हैं अक्सर इसको राजस्तान में उकड़ी कहा जाता है देखिए मित्रों यह खुले में पड़ी है मैं सामने खड़े सभी युवा सातियों से अनुभवी सज्जनों से कहना चाहता हूँ पहले आप तो इसको किसी गड़े के अंदर बनाओ ताकि इसकी जो पोस्टिक ता इसकी जो अव्यव है इसके जो तत्त हुए इसके जो खनीज लवण है वो बने के बने रहे यह दूप में डालने से क्या होता है दूप से यह सूख जाता है और अपने खेत में असर नहीं करता है मित्रों कुछ इसको नई विदी से करता है तो देखिए मित्रों, देखिए सज्जनों यह जो आप गोबर का धेर देख रहे हैं अगर इस अवस्ता में पड़ा है इसको आगर आपको दो मेईने बाद खेत में देना है तो आप इसको किसी भी साधन के द्वारा, किसी भी औजार के द्वारा आप सुयंभावड़े द्वारा इसको उपर नीचे कर दीजی नया पूरान सब मिक्ष कर दीजी थोड़ा लंबा कर दीजिए लंबा करने के बाद आप इसके अंदर जीवामरत डाल सकते हैं गर पे बनाया WDC डाल सकते हैं इससे क्या होगा जब खात को आप गीला करेंगे तो उसके अंदर जो पानी आएगा जो अर्क निकलेगा वो फसल के लिए बहुत ही उपयोगी है तो मित्रों आप जो किशान मित्र जो सामने खड़े हैं इन सभी से मेरा अनूरोद है आप उकडी को किस तरह कमपोश्टित करें आप इसको पानी डाल कर गीला कर दें फिर प्लास्टिक का पाल डाल कर इसको पूर्ण रूपसर डख दे दो महिने के लिए क्या होगा जो गोबर के धेर की जो गर्मी है वो गर्मी से वो वास्पिकरन होगा भाप बनेगी और उपर लगा जो प्लास्टिक है वो वापस नीचे की और आएगा और पूरे उकड़ी के अंदर वो नमी दोड़ेगी मित्रों बहुत ही बढ़िया कारगर खर्पतवार नासक चीज बनेगी जो बैस गाई किसी भी जानवर द्वारा आहार किया गया बीज जो गोबर के साथ साबूत निकल जाता है वो इस उकड़ी के अंदर जब आप इसको प्लास्टिक से डखकर रखेंगे वो जल जाएगा ये अपने को दो मेने तक करके रखना है और जो आप इस गोबर को खेत में डालेंगे तो खेत में गीला गोबर अच्छा रहता है फाइदा अच्छा करता है देखिए मित्रों सामने दो तिन सर्सों के पोदे मुझे दिख रहे है पोदे दूर है लेकिन मुझे मद्व मक्या इसके उपर बहुत दिख रही है ये प्राकरतिक गुणों से बरपूर ये जो सर्सों है इधर मैं आपको दिखा देता हूँ ग्यों की फसल में स्प्रिंकलर चल रहे है ये सर्सों की खेती है किशान मित्र रसाएं से मुक्ती चाहते है देशवाशियों आप अगर कमेंड करके मेरा मनोबल बढ़ाएंगे इन किशानों के साथ तो मैं अगली मिटिंग में इनको बताऊंगा आपके द्वारा वीडियो जो बनाया गया मेरा सपोर्ट किन-किन भारतवाशियों ने किया मित्रों किसान भाईयों तो जानते हैं अब अब इसको दो महिने तक रख दीजिए और ये धूप से जले नहीं इसके लिए अपने यहां खींप होता है ताकि कोई जानवर उसको फोड़े नहीं उपर से चाओं रहेगी तो जलेगा नहीं तो अंदर की जलन और बाहर की जलन चमड़ी फटा जाती है उसी तरह ये प्लास्टिक का पाल आप जो करते है वो सुरक्सित रहना चाहिए दो महीने बाद आप इसको जब निकाल के देखेंगे तो एकदम भुरबुरा जैसे अपन बाजरे का लड़ू बनाते हैं या दाल बाटी का जो चूरमा करते हैं उस तरह ही हो जाएगा आप खेत में डालने के बाद आप इसको खेत में खुला न छोड़े ज्यादा समय के लि मित्रों आप इस विधी को अपनाईए और इस विधी को अपनाने के लिए आप अपना मत दीजिए आप इस विधी को अपनाएंगे जी देखिए मित्रों मैं अब थोड़ा आपसे परिचे ले लेता हूँ आपका नाम आपका नाम पपूराम जी जो आज का वीडियो में ब इससे आपको फाइदा लगा आपका फरीचे मांगिलाल जी जो आज आपने मुझे यहां बूला कर मेरा जो समय लिया मैं कृतग्य हूँ देशवासियों और मेरा मनोबल ये किशान मित्र बहुत बड़ा रहे हैं और मुझे ये दावे के साथ कह रहे हैं अगली बार आपको 15 दिन पहले कपास की विजाई के दिनों के 15 दिन पहले आकर विधियां बतानी है किस विधि से नेचुरल फार्मिंग के लिए हमें कपास का उत्पादन लेना है तो आप जेवी खेती को लेकर दो सब्द क्या कहेंगे मेरे लिए या देश के किसानों के लिए करना चाहिए कर विधि जो बताया है इसके बारे में आप क्या कहेंगे अच्छा तरीका है जी आज जो मेरी मेरी मीटिंग आपसे हुई उसमें आपको संतुष्टी मिली या नहीं मिली बहुत अच्छी संतुष्टी मिली खुश हो गया चलो आगे बढ़ते हैं आप अनुभवी सज्जन खड़े हैं मुक्णा राम जी और ये फारम आपका ही है और हम यहां आए हैं आप कहिए किसानों के लिए देशवासों के लिए दोशब्द क्या करना चाहिए जेवी खेती करना चाहते हैं उनको बहुत ही मतलब यह है फाइदा अनिका है जेवी खेती फाइदे मंद है जो आज आपने एक छोटे से बच्चे से जो सीका इसके बारे में दोशब्द कहिए बहुत बढ़िया है बहुत बढ़िया जान करे मिली जी आप अनुबवी हैं जी आप बताईए अपना नाम मामराज मामराज जी जेवी खेती करनी चाहिए करनी चाहिए आप बताईए जेवी खेती करनी चाहिए या रसाइन खेती करनी चाहिए जेवी खेती करनी चाहिए सब देशी चीज अपनानी चाहिए जी बहुत बहुत दन्यवाद देश के युवा मित्रों देश के करणदारों देखिए मेरा सपना मैं पूरे भारत को राजस्तान कोई नहीं मेरे घर कोई नहीं मेरे खित कोई नहीं मैं पूरे भारत को आप लोगों के सयोग से रसाइन मुक्त देंगना चाहता हूँ तो क्या आप ये प्रतिग्या कर सकते हैं बिल्कुल देश्वाशियों देखिए ये मेरे राजस्तान के ये सूर वीरों की दर्ती ये महराना परताब की दर्ती ये तपश्यों की दर्ती पर आज ये प्रण कर रहे हैं कि आज के बाद हम रसायन को दीरे दीरे कम करेंगे ये 363 की धरती जी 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 और अपने अक्सर राजस्तान के सैनिक पूरे भारत में और सबसे ज़्याजा जाट मित्र जो युवा मेरे देश की सरदों की रक्षा करते हैं मैं राजूराम राठोड उनको सलाम करता हूँ और उनमें ही जो आप बीच में खड़े हैं मोठी मोचों वाले मुकना राम जी आप रिटायर फोजी हैं और आज एक छोटे बच्चे को इतने दिल में जगह देकर जो आप मेरा मनोबल बढ़ाया इसके लिए मैं बहुत करतग कि हूँ किशानसातियों इन मित्रों के लिए आप अपना कमेंट जरूर दीजिए दन्यवाद एक नए वीडियो के साथ मैं आपके साथ फिर से हाजर होऊऊँगा तब तक के लिए दन्यवाद मित्रों आज का वीडियो बस इतना ही जरूर पने करें शेर करें अपनी राय झाल झाल